खराब जोल्री से लेकर ऐसे आक्सिरिंग्स तक एक दिन में बहुत कुछ खराब हो सकता है पर हर ऐसी खराब चीज़ के लिए एक नाइट प्रिक तो है हम आपको वो सब दिखाएंगे जो आपको जानने की जरुवत है मैं अगला बबल कितना बड़ा बना सकती हूँ शायद मुझे एक और चाहिए ये तो रिकार्ट तोड़ देगा हाँ ये सॉप्ट हो रहा है लेकिन मुझे इसे खेचना चाहिए अब बनेगा बड़ा बबल ओ नहीं ये बहुत बुरा हुआ क्या मुझे ये बैटी को बताना चाहिए नहीं मैं इसे निकाल ही लेती हूँ क्या अगम नहीं ओ नहीं मैं क्या करूँ अख शाद वो वक बहना चाहती है नहीं ये बेव कोफी है वैसे इसे ठीक करने का एक ही रास्ता है लेकिन वो दुआन देदेगी मेरी कोक क्या इससे गम बहार आ जाएगी गम के पास बॉटल को रखे अब उन बालों को इसके अंदर डाली जब तक गम इसमें न डूप जाए इसे डालते रहे अब बाहर निकाल ले और इसे अपने उगलियों से खीच ले इसने काम किया बाल बाल बचे ना येक्स, मुझे काम पर लगना होगा इन पिकल्स की खुश्बू अच्छी है और इनका स्वार भी अच्छा होगा ओ, हाँ बिल्कुल हेई, देखो मेरी दादी माने क्या दिया ये कितना पुराना है ये बहुत चमकदार हुआ करता था मैं ये नहीं पहन सकती ये गंदा है बेकार हुआ, कोई बात नहीं बैला और मुझे पता है क्या करना है इसे पिकल जूस में डाल दू ब्राइन सल्वर को बेकुल साफ कर देगा वो अब थोड़ा बेकिंग सोडा और बस ले जा दू अब बबल्स क्रफिंग करेंगे जब बबल्स हट जाए, तो ये हो गया लगता है ये बस हो ही गया इसे थोड़ा हिलाए और बाहर निकाले हेई, इसे देखो क्या ये सुन्दर नहीं है वाँ, मज़े याद है ये ऐसा ही था मैं कर देती हूँ ये जमकदार है है ना अब इस सुन्दर तको तु देखो शुक्रिया तुम मेरी सबसे समझदार दोस्त हो और सबसे अच्छी कोप भी तुम्हें अपनी सुबा के शुरुआत अपने मन पसंद नाश्टे से करनी चाहिए और बैटी के लिए वो कौन फ्लेक्स है ओ गन मच गया चलो अकली बार मिलते हैं सेरिल अ ये चोरा हे मेरी लिए कुछ बचा लगता तो है अरे चलो भी आ गया ओ नहीं गुल ये बिल्कुल सही नहीं है बैटी बैटी हाँ क्या हो गया क्या तुम्हें पता इसे बन कैसे करते हैं ये करना मैं तुम्हें सिखाती हूँ तीन डाप्स को अंदर की तरफ करें अब साइट को इस तरह मोड़े और दूसरे तरफ भी और आख्रे वाले डाप्स को अब बस तरह लगाए हो गया अब ये बिल्कुल सरक्षित होगा देखो और अब ये गिरेगा भी नहीं हाँ ये थोड़ा अलग है ये लो और अब काम पर लगो क्योंकि मुझे क्लास लेनी है जो तुमका हो बैला शुक्र है मैं कर्टूथ ले आई थी मुझे बस एक खेकप चाहिए और अब हम ब्लेंक करेंगे एक मिनिट इसके लिए काफी होगा क्या ये इस तरह उचलने वाला है गाह आखों का बचाना शायद ही बोल में कुछ बचा होगा ये एक स्ट्रॉबिरी केक फेशल के तरह है तुम मुझे इस तरह धोका कैसे दे सकते हो मैं घबी बेख नहीं करूँगी बस हो ही गया हाँ क्या ये मैला है क्या हुआ वैसे बताने के जरूवत नहीं ये कैसे हुआ मुझे दो शायद मेरे पास एक आइडिया है एक उसकोड प्लायर से अपने क्विक की मिक्सिंग डिवाइस बनाए पले प्रॉंक्स को धोड़ा बाहर खीचते अब टिप्स पर होट लो लगाए ध्यान रहे कि एक छोटे गलोब्स हो क्योंकि एक इसे चीज़ के साथ अटाच नहीं होने वाले अब इनी सूखने दे अपने आसों को सुखा लो बेला तुम अतना ही रो चुकी हो अब अच्छा महसूस हो रहा है थोड़ी सर की मालिष्ट में शान्द करेगी ये थोड़ा लगता है पर बेथर महसूस हो रहा है है ना? हेई, ये सच में काम कर रहा है पहले नहालो, फिर गली लगना हाँ, ये पानी की बुंदों के आवास बहुत अच्छी है से बहतर कुछ भी नहीं, है ना? ओहू, मुझे इसी के जरुरत थी अब मुझे अपने बार टावल में बान दे होंगे और अब मेरी ब्यूटी रूटीन सबसे पहले दातू को ब्रश करो वो कहते हैं कि थोड़ी सी भी काफी है पर मैं केटी हूँ, जितना जादा उतना भैतर आह, ये तास्गी भरा है रुको, मेरा टावल इक, इस पर गंदी टूथ पेस लग गई रुको, मेरा हेर लास्ट है शाद मैं इससे कुछ बना सकती हूँ इस हैक के लिए टावल को आधी में मोड़े फिर एक अच्छी खासी कैची ले और एक डाइट नुल लाइन काटे राइट वाला साइड में रख दे और अब सोई धाग ले और दोनों हिस्सों को साथ मिसल दे इसे पूरा बन करने से पहले टिप पर आधी तरफ एलास्टिक लगाए अब इसे मिला करसल दे जब भी हो जाए तो फाल्त हुदागा काटे अब इसे इस तरह खोले और एलास्टिक को बाहर खेच ले पर यह अभी नहीं हुआ यह बटन देख रहे हो इसे स्कूने पर से ले पर सिर्फ एक ही लेर बहुत ही बढ़िया इस मास्टरपीस को देखो और जब यह आपके सर पर आ जाए तो इसे घुमाए और बटन पर लगा दे तो क्या इन में से कोई हाक्स काम आएंगे चाहिए आप से घुल गिराने वाले या गन बचाने वाले बेकर हो यह लाइफ हाक्स आपका दिन बचा लेंगे आप चीज़े आसान करने के लिए कौन्सा लाइफ हैक इस्तिमाल करते हैं हमें नीचे कमेंट्स में बताएं शायद हम वो अंगली वीडियो में डाल दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि वो भेन हाक्स का फायदा उठा सकें क्या ये वीडियो देखी है एक पर क्लिक करें हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करकर